सो, सबसे पहले हम हमें पता होना चाहिए कि पेंसिल पकड़ने का तरीका क्या है। पेंसिल को जब ये बेसिक चीज़ है, पेंसिल पकड़ने वक्त जो ना सिर्फ दो फिंगर्स का स्पेस छोड़ना चाहिए और उसके बाद जो है पेंसिल हैंडल होती है। So welcome to my channel seffy tube. So आज हम सीखेंगे कि लाइन लाइन सबसे बेसिक चीज़ है ड्राइंग में और पेंटिंग में। सबसे पहले लाइन की प्रैक्टिस होनी चाहिए। सो वर्टिकल लाइन हो या हॉरिजॉन्टल लाइन हो या कर्व लाइन हो या स्लॉट लाइन हो, कोई भी लाइन हो, सबसे पहले हमें उसकी प्रैक्टिस करनी चाहिए। जैसे हम ये देख रहे हैं कि एक वर्टिकल लाइन है और एक हॉरिजॉन्टल लाइन है। सो वर्टिकल लाइंस में लगाने वक्त आपको हंड्रेड टाइम्स जो है उसकी प्रैक्टिस करनी चाहिए। ड्राइंग में बेसिक से बेसिक चीज़ यही है जो हमारी ड्राइंग को चार चांद लगाती है और हमारी पेंटिंग को भी चार चांद लगाने वाली ये बेसिक लाइंस ही होती है। अगर लाइंस की हमारी प्रैक्टिस नहीं होगी तो हमारी ड्राइंग भी क्लियर नहीं होगी। सबसे पहले हम ये वर्टिकल लाइंस जो है लगा कर हंड्रेड टाइम्स इसकी प्रैक्टिस करते हैं और बार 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 रिपीटेशन के बाद उसकी जो प्रैक्टिस जब कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद एक आगे का जो एक नया चैप्टर स्टार्ट होता है। सो, सबसे पहले हम इस लाइन की प्रैक्टिस करते हैं। सो स्लॉट लाइन की भी आपने जो हंड्रेड टाइम्स प्रैक्टिस करनी है और वर्टिकल लाइंस की भी आपने हंड्रेड टाइम्स जो है ना इसकी प्रैक्टिस करनी है। जब तक जब तक आपकी लाइन एक परफेक्ट परफेक्ट एंगल में या सीधी लाइन लाइन नहीं लगती तब तक आपने ये प्रैक्टिस करनी है और ये बार बार प्रैक्टिस करनी है। जैसे एक सिंगर बार बार रिहर्सल करते हैं और रियाज़ करते हैं सुबह के वक्त उठ के, और ये ऐसे ही हम आर्ट में भी ऐसे समझे कि हमारा ये डेली के प्रैक्टिस जो है हमारा रियाज़ होता है ये। सो, हमें बार बार प्रैक्टिस करनी चाहिए। और उसके बाद इसके बाद आती है कि कर्व लाइन। कर्व लाइन जो है ना, हम सबसे पहले हाफ सर्किल हाफ सर्किल की हम प्रैक्टिस करते हैं। एन टाइप, जैसे हम एन लिखते हैं छोटी एबीसी में, उसकी एन टाइम की एन टाइप की जो बार बार हम लाइन लगाते हैं और उसके बाद हम सी टाइप में जो है ना सर्किल लगाते हैं तो उसकी भी हमने बार बार प्रैक्टिस करनी है। और उसके बाद हम डी स्टाइल में जैसे सर्किल हाफ लगता है तो उसकी हाफ सर्किल की बार बार प्रैक्टिस करनी है। और उसके बाद यू यू के स्टाइल में जैसे सर्किल हाफ होता है उसकी प्रैक्टिस करें ताकि हमारी कर्व लाइन भी परफेक्ट होनी चाहिए। जैसे वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल या स्लॉट लाइन या <clears throat> ऐसे ही हमारी प्रैक्टिस ये सर्किल पे भी जो है ना परफेक्ट होनी चाहिए। जब ये हमारी प्रैक्टिस कंप्लीट हो जाएगी हाफ सर्किल की तो उसके बाद हम आते हैं फुल सर्किल की प्रैक्टिस के। फुल सर्किल तब तक हमने तब तक जब तक हमारी ये सर्किल जो है ना क्लियर एक परफेक्ट एंगल में जब नज़र नहीं आता सर्किल, तब तक हमने वो प्रैक्टिस बार बार करनी होती है और बार बार रिपीट करनी होती है लाइंस को। सो ये सबसे बेसिक चीज़ें हैं। और लाइन और कर्व एंड सर्किल, इसकी प्रैक्टिस अगर हमारी कंप्लीट हो जाएगी तो उसके बाद हम एक नए चैप्टर के ऊपर आ जाते हैं जो इसके आगे जो है ना हमें काम आएगी। और इंशाल्लाह इसकी प्रैक्टिस उम्मीद करता हूँ कि आप सब इसकी प्रैक्टिस बार बार करेंगे और कमेंट्स में भी मुझे ज़रूर बताइएगा कि किसने प्रैक्टिस की और किसने नहीं की और क्या इम्प्रूवमेंट थी इस ड्राइंग में, क्योंकि इसके बाद हम एक पोर्ट्रेट जब बनाते हैं तो उसकी हमें ज़रूरत, उसमें हमें लाइन की ज़रूरत बार बार होती है। और कोई भी हम शेप बनाते हैं तो उसमें ड्राइंग में जो ना सबसे अहम चीज़ होती है लाइन की। जब जब तक हमारी लाइन परफेक्ट नहीं होगी तब तक हमारी जो ड्राइंग बिल्कुल परफेक्ट नहीं होगी। सो उम्मीद करता हूँ कि आप सब इसकी प्रैक्टिस करेंगे और इस लेसन को आपने तवज्जो से सुना होगा और गौर भी किया होगा कि कैसे एक लाइन लगती है, कैसे एक हाफ सर्किल लगता है और कैसे एक फुल सर्किल लगता है। सो आज की वीडियो में बस इतना ही काफ़ी है और उम्मीद करता हूँ कि आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे और मिलते हैं एक छोटी सी नई वीडियो में इंशाअल्लाह।